कुछ लोगों को देख के दिमाग में एकदम सवाल उठता है, आखिरकार करना क्या चाहते हो? जी, ऐसे ही एक ब्लॉगर है Armaan Mailk के भाई कुलदीप मलिक। आखिरकार वो करना क्या चाहते हैं, मुझे तो यही समझ में नहीं आ रहा है। अब उनकी व्लॉगिंग देखें या फिर उनका नाटक देखें, शायद उनको भी Armaan Mailk के साथ में रह रह के फेक व्लॉगिंग या नाटक करने की आदत पड़ गई है। आइए इस वीडियो में जिक्र करते हैं थोड़ा सा उनके बारे में। दरअसल उन्होंने अभी एक वीडियो डाली है आज, जिसमें उन्होंने शराबी का होने का नाटक किया है और मतलब वहाँ पर पूरी एक्टिंग की है जैसे शराब पी के आए हो, और लास्ट में हंस के सब कुछ खो दिया, यानी कि सब कुछ बता दिया कि भाई एक्टिंग थी, ये है वो है। लेकिन इस कहानी का अंत क्या है, मतलब ये शुरुआत और अंत क्या है? भाई अगर इस तरीके का उनको कोई नाटक करना था, किसी को कुछ शिक्षा देनी थी, किसी को कुछ सिखाना था, तो आखिरी में इसमें बोलना चाहिए था कि भाई ऐसे काम ना करे और दारू पी के लोग अपना घर बर्बाद कर देते हैं, ये कर देते हैं, वो कर देते हैं। इस तरीके की चीज़ें वो बताते तो शायद ऐसा लगता कि हाँ भाई, कि दूसरों को नॉलेज देने के लिए, दूसरों को सिखाने के लिए वीडियो बनाई है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वीडियो का अंत हुआ है कुछ अजीब से तरीके से कि जहाँ पर भैया नाटक करते करते भैया श्री को हमारे हंसी आ गई। इसके बाद में बच्चों ने और सबने पोल खोल दी तो नाटक भी बंद हो गया। तो मुझे सिर्फ इतना पूछना है कि क्या आपने ये शिक्षा इस तरीके से दिखानी है लोगों को कि भाई शराब पियो, घर आओ शराब पी के, वाइफ की गालियाँ सुनो, वाइफ बच्चों को लेके चली जाएगी, ये है वो है, या फिर आप आपके पास्ट में जो चीज़ें हुई है उससे आप इतने ज़्यादा प्रभावित हैं कि आप उस चीज़ को बार-बार याद कर रहे हो कि भाई मैंने शराब पी पी के ये किया था, या फिर आपको ऊपर जो इल्ज़ाम लगे थे और आप जब वापस आए आपने जब ये क्लेम लगाया कि भाई मैं इतना भी बड़ा शराबी नहीं था जितने मेरे पे इल्ज़ाम लगे, तो उस चीज़ों को, को याद करके आप ये सब चीज़ें सिखाना चाहते हो क्या कि भाई मैं तो एक्टिंग करता था और अगर मेरी इन दी फ्यूचर कोई वीडियो इस तरीके की वायरल कर दी जाती है मुझे शराबी बना के नाम की, तो वो भी मेरी एक्टिंग होगी, देखो मैं कितनी अच्छी एक्टिंग कर रहा हूँ कि मैं पी के इधर उधर पड़ा जा रहा हूँ। नहीं, एक्टिंग आपकी बिल्कुल अच्छी नहीं थी, वो पता चल रहा था आपको कि एक्टिंग आप एक्टिंग कर रहे हैं, क्योंकि ना तो आपकी आंखों में वो वाला जो होता है ना शराब पी के होता है, ना ही आपके चेहरे में। बस लड़खड़ा कर चलने का मतलब एक्टिंग नहीं होता। कई बार लोगों को चक्कर आते हैं, बीमार होते हैं, तब भी इसी तरीके से चलते हैं, तो वो चीज़ें एक डिफरेंट चीज़ हो जाती है। लेकिन ये चीज़ें को खुलासा ज़रूर कीजिएगा कि आप अगर पब्लिक को सिखाना चाहते हैं कि भाई इस तरीके से अगर करोगे, जो कि बहुत अच्छा मैसेज जा सकता था पब्लिक को। हालांकि आपकी इमेज तो वही शराबी वाली बना दी गई थी, नशेड़ी वाली बना दी गई थी, आप उसको बदलने के भी चाहते हैं और शायद बदल भी दे, आप अच्छी वीडियो से बदल, बट यहाँ पर आज की वीडियो में जो आपने आधी अधूरी छोड़ी है वो चीज़ मुझको थोड़ा समझ में नहीं आई, वो पब्लिक को समझ में नहीं आ रही और पब्लिक भी वहाँ पर यही रिएक्शन दे रही है कि भैया आप ये सब काम करके अपनी इमेज मत बिगाड़ो, ये हरकतें मत करो, इससे आपकी इमेज ख़राब हो जाएगी। तो थोड़ा सा सोच संभल के बना लो। माना कि आप दुनिया को शिक्षा देने के लिए काफ़ी सारी वीडियोस बनाने की तैयारी में हैं, जैसे कि आप बता चुकी हो, आपने एक फैमिली ड्रामा भी करा था, आपने जो भाभी है भाई को बुलाकर, वो भी फैमिली ड्रामा था। ये पब्लिक है, ये सब जानती है वाला। तो भाई नाटक ना करके अगर आप रियल व्लॉगिंग दिखाएंगे तो शायद आपका व्लॉग चैनल ज़्यादा अच्छा चलेगा। और अगर आप बीच में इस तरीके की स्क्रिप्टेड वीडियोस डालना चाहते हैं तो भी वो भी बहुत अच्छा है, लेकिन उसके बाद में आपको एक मैसेज ज़रूर देना चाहिए पब्लिक को कि आपका आखिर ये वीडियो बनाने का जो औचित्य था, जो आपको पब्लिक को मैसेज देना था, जो एक शिक्षा देनी थी, वो आखिरकार क्या था। इस तरीके से आधी अधूरी वीडियो छोड़ेंगे तो शायद आपको ऐसा लगेगा कि आप सारी ही वीडियो।